श्री गनेशाय नमाहा ये राशी फल चंदरा राशी पर आधारित है चंदरमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदरमा की स्तिति ले कर आती है और इस वजे से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जिवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करत और इसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं चंद्रमा आपकी कुंडली के पांच्वे स्थान में रहेंगे जी हाँ पांच्वे भाव में चंद्रमा के होने से ये आपके लिए सबसे बहतरीन समय होगा चंद्रमा के पाचवे भाव में होने से आप काफी अच्छा प्रदर्शन कर पाओगे इस समय में आपकी आर्थिक स्तिती मजबूत रहेगी खर्चे कम होंगे और इंकम ज्यादा होगी मन पसंद रहेगा कोई टेंशन नहीं होगा सुबै से ही आप जोश में रहोगे उत्साह में रहोगे इस समय में आपके रुके हुए सारे पेंडिंग काम पूरे हो जाएंगे आपको पारिवारिक सुख मिलेगा पीता का सपोर्ट भी विशेश कर इस समय में आपको मिल रहा है इस समय में आपके बिजनेस में उन्नती दिखेगी आर्थिक स्तिती और मजबूती की और बढ़ेगी उधार दिये हुए या अटके हुए जो पैसे हैं वो आपको वापस मिल सकते है अटके हुए काम पूरे करने के लिए समय काफी अच्छा है दामपत्य जीवन में मधूरता रहेगी घर में खुशनुमा माहोल रहेगा इस दिन फैमिली के साथ समय व्यतित करना काफी अच्छा रहेगा आप भी खुश होगे और आपके फैमिली वाले भी काफी खुश रहेगे किसी तरह का टेंचन या प्रेशर इस दिन आप पर नहीं रहेगा अच्छे समय का अच्छा फाइदा जरूर उठाए लव लाइप में अपने पार्टनर को खुश करने के लिए समय अच्छा है पार्टनर के साथ आप समय व्यतित कर सकते है लाइप के बारे में मिलकर कोई अच्छा डिसिजन भी ले सकते है आज खर्चे नहीं होगे लेकिन आए अच्छी रहेगी स्टूडेंस के लिए भी समय अच्छा है अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस रखे और अच्छे समय का पूरा लाब उठाए ये समय आपके पढ़ाई के लिए भी इंपोर्टेंट है और समय आपके लिए अच्छा भी है तो पूरा लाब जरूर उठाए जम के पढ़ाई करे अच्छे रिजर्स जरूर आएंगे आज आपको स्वास्ते भी परिशान नहीं करेगा पूरानी परिशानियों में भी सुधार दिखेगा ये समय सरकारी कामों को पूरा करने के लिए उपयुकत है सारे सरकारी काम इस वक्त पूरे हो जाएगे इस समय में सरकार की तरफ से मान पतिष्ठा मिल सकती है जो लोग राजनीती में हैं, उनके लिए ये दिन काफी शुब रहेगा, इस समय अचानक से धनकी प्राप्ती भी होने के योग बन रहे हैं, यानि जो लोग शेयर्स में इंवेश्ट करते हैं, उन्हें मुनाफ़ा हो सकता है, इस समय में गुप्त धन मिलने के भी योग बन र यात्रा पर जाते हैं, तो यात्राई लाबकारी रहेगी, आपके बिजनेस के लिए, प्रोफेशन के लिए अगर आप यात्रा करते हैं, तो वो आपको काफी लाबदाय करेगी, वहाँ से आपको धन कमाने का भी मोका मिल सकता है, निवेश करने के लिए और कोई महतोपुर करना आपके लिए अच्छा रहेगा और एक अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिण विडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तों व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में में अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाय घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐ क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरप एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते ह । दोस्तो कापी लोगों को इस तरह की आदत होती है। कही से भी बाहर से आते है। कही भी जूते चपल फेक देते हैं। कुछ कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते या चपल डायरेक्ली उतार देते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के छट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के छट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के छट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीज़े तो काम में नहीं आती, हमारे जीवन पर वो चीज़े बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है। इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें, क्लीन रखें। साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है, उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है, वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है। वह जगाई ऐसी है के सामान को खीची लेती है, वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही, अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं, तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है। साथी दोस्तों, अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है, जिसका आपको काम नहीं है, जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घडी, जाडू, गमला, इत्यादी, तो आप इन सामानों को बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है, तो घर में ऐसी चीजों का मौजुद होना शुब नहीं माना गया है, इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्ज का संचार होता है, और जिस वजए से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, व्यक्ति के मन में चिड़ चिड़ा हट होती है और छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है, आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है, इस का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है, इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है, दोस्तों एक और खास बात है, हमारे घर में मकडी का अगर जाला है, तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है, ज क्यों की मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है, हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है, तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा, तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके, हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है, तर परवेश हमारे घर में हो सकता है, तो इन चीजों को जरूर आजमाएं, इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें, धन्यवाद